प्रेक्राईटेटेटेटेटेटेटेटे के लिए लेकर आते हैं अगर आपने उन bottles को अभी तक open नहीं किया है तो आप उनको कितने भी time के लिए store करके रख सकते हैं वो कभी खराब नहीं होगी क्योंकि whiskey, vodka या rum की कोई भी expiry date नहीं होती बट beer या फिर wine की expiry date होती है आप इस बात का ध्यान ज़रूर रखिए बट अगर आपने अपनी bottle को open कर लिया है और उसको store भी करना चाहते हैं कुछ six months या year के लिए या फिर उससे भी ज्यारा time के लिए तो आपने notice किया होगा कि आपकी whiskey में वो पहले वाला taste या flavor नहीं है या फिर आपको faded flavors feel होगे और इसी problem का solution लेके आज मैं इस वीडियो में आया हूँ क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूँ five ऐसे tips जिसमें आपको bottle open करने के बाद भी आप अपनी whiskey को fresh as new store कर सकते हैं और वैसे भी एक whiskey review channel होने की वज़े से ये मेरी duty भी बनती है कि ऐसे tips मैं आपके साथ share करता रहूँ वीडियो बहुत ही interesting and informative होने वाला है friends बिल्कुल भी skip मत कीजिएगा वीडियो को पूरी देखे गया तो स्वागत है आप सबका आपके अपने channel अर्बन whiskey पे जहां आपको ऐसी ही वीडियो देखने को मिलती रहती है अगर आप channel पे first time है है या फिर आपने अभी भी channel को subscribe नहीं किया है तो please channel को subscribe कीजिए और साथ में bell icon को भी press कीजिए और उसे all पे set कीजिए ताकि आपके पास सभी notifications पहुंच चकेए काम और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को like जूर कीजिए और जादा से जादा share कीजिए ताकि आप भी हमें help कर सके channel को grow करने के लिए तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो आज जो tips मैं आपसे share करने वाला हूँ इन्हें खुद मैं अपनी collection के ऊपर apply भी करता हूँ तो चलिए अब आते हैं अमारी tip number one पे सबसे पहले विस्की रखने के लिए आपको ऐसी जगा ढूननी चाहिए जहां पे ना तो direct sunlight और ना ही heat आती हो क्योंकि यह दोनों ही enemies हैं विस्की इससे आपकी विस्की के flavors change भी हो सकते हैं और fade भी इसके लिए आपको एक ऐसी जगा चाहिए जो dark भी हो और ना ही वो ज़्यादा cool हो और ना ही hot इसके लिए आप cupboard चूज़ कर सकते हैं या फिर एक बड़ा सा box चूज़ कर सकते हैं और best option है कि अगर आपकी whisky bottle आपको with box मिलती है तो आप उस bottle को हमेशा box में ही रखें तो चलिए अब आते हैं tip number 2 पे whisky, vodka या rum को रखने का एक rule है कि इनको हमेशा vertical position में या upright position में ही रखा जाता है इनको कभी भी आपने देखा होगा horizontally place नहीं किया जाता है क्योंकि अगर आप इनको ऐसे रखेंगे तो आपकी whisky leak भी हो सकती है जिससे मौका मिलेगा new air को enter करने का bottle में और इससे आपकी whisky oxidize भी हो सकती है जिससे आपकी whisky के flavors change या फिर fade भी हो सकती है आप इस बात का जरूर ख्याल रखिए जब भी आप अपनी whisky को store करते हैं तो चलिए अब बढ़ते हैं tip number 3 पे अब आपने whisky रखने के लिए एक suitable जगा भी डूंड ली है और bottles को भी perfectly vertical position में रख दिया है बट आपके पास अगर cork वाली bottles हैं तो आपको उनकी कुछ extra care करनी पड़ेगी आपको कुछ नहीं करना है बस month or two में आपको bottles को two to three times आराम से उनको हिला देना है ताकि cork moist हो जाए अगर आप ऐसा नहीं करेंगी तो आपकी whisky bottle का cork जो है वो dry हो जाएगा और air को भी मौका मिलेगा bottle के अंदर enter करने का जिस से whisky oxidize हो जाएगी और उसके flavors change या पर fade भी हो सकते हैं और आपकी bottle का cork जो है वो crack भी हो सकता है एक additional tip में आपको यहां पर देना चाहूंगा कि अगर आपके पास कोई empty cork वाली bottle पड़ी है तो उसका cork निकाल के आप रख ले ताकि अगर आपकी किसी bottle का cork खराब हो जाता है तो आप उस old cork को उस bottle पे लगा सके तो च चला गया है क्योंकि summer आगे हैं और Summers में रम को कम ही use किया जाता और जैसे कि आप देख रहें हैं अब कि मेरी रम की bottle इतनी अभी खाली भी नहीं होई है इनको मैंने अभी इतना पी नहीं तो मैं ये भी नहीं चाहता हूँ कि मैं इनको एक season के लिए रखूं और इनका जो flavor प्लास्टिक टेप से इनको सील कर दिया गया है ताकि इसके अंदर एर एंटर ना हो और इसका फ्लेवर भी बिल्कुल चेज ना हो और जब मैं इसको अगले सीजन में ऊपन करूँ तो मुझे ये फ्रेश एज न्यू ही टेस्ट करने को मिले आप भी अपनी विस्की के ऊपर ऐसी ही सील लगा के आप उनको फ्रेश एज न्यू लांग टाइम के लिए रख सकते हैं अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है और आपको टिप्स पसंद आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजेगा तो चलिए अब फिफ्ट पॉइंट के उपर यानि की लास्ट अफ़ वीडियो के और फिफ्ट पॉइंट को मैंने टू पॉइंट में डिवाइड किया है फॉस्ट यह कि अगर आपकी बॉटल अब खतम होने वाली है या फिर आप अपनी बॉटल को इतनी जादा देर तक स्टोर करके नही कर दिए या फिर अपने फ्रेंट्स को बुलाइए और उनके साथ एक बड़ी आशाम गुजारिए और पॉटल को खतम के लिए बट अगर आप अपनी बॉटल को ज्यादा देर तक स्टोर करके रखना चाहते हैं और आपकी बॉटल हाफ से जादा खतम भी हो चुकी है जिस ऑक्सिडाइस हो जाएगी और इसके फ्लेवर और टेस्ट में जल्दी से परक पड़ जाएगा तो इसको मैं क्या करूंगा इसको मैं जो है हाफ बॉटल मेरे पास एमटी पड़ी है मैं उसमें ट्रांसफर कर लूँगा ताकि उस बॉटल में एर की जो क्वांटिटी है वो फ्रेश एज न्यू रह जाएगी और आप भी इसी स्ट्रेटेजी को अपनी विस्किस के साथ फॉलो कर सकते हैं तो यह थी आज की वीडियो आई होप कि आपको आज की वीडियो का टॉपिक ज़रूर पसंद आया होगा आप अपने ऑपिनियन सजेशन्स एड एक्सपिरिय इंजोई कीजिए अपना और अपनी फैमिली का खियाद रखिये ओल्वेज ड्रिंक स्मार्ट एंड रिस्पॉंसिबली पियो करो मौजा और लोग नजारे चीर्ज झाल